नमस्कार, PP NEWS LINE के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर। कश्मीर डिवीजन की 10वीं कक्षा का परिणाम हुआ घोषित। जम्मू कश्मीर में बेलगाम नौकरशाही पर कसी नकेल। उपराज्यपाल ने आज गुलमर्ग में किया खेलो इंडिया विंटर जोन्स का उद्घाटन। और अमेरिका ने पूर्वी सीरिया में आतंकी ठिकानों पर की एयर स्ट्राइक। अब खबरें विस्तार से। भारत और पाकिस्तान के बीच संघर्ष विराम समझौते की घोषणा के बाद भारतीय सैन्य अधिकारियों ने गुरुवार को कहा कि आतंकवाद और घुसपैठ से लड़ने के लिए पाकिस्तान सीमा पर सैनिकों की तैनाती या सैन्य अभियानों में कमी नहीं की जाएगी। अधिकारियों ने कहा कि संघर्ष विराम का ये मतलब नहीं है कि आतंकवाद के खिलाफ सेना का अभियान थम गया है। सतर्कता में किसी भी प्रकार की कमी नहीं की जाएगी। उन्होंने कहा कि वे संघर्ष विराम समझौते को लेकर आशावादी हैं, लेकिन पूरी तरह सावधानी बरतेंगे। इस समझौते से दोनों तरफ के नागरिकों को राहत मिलेगी। जम्मू कश्मीर में बेलगाम नौकरशाही के दिन बीत गए हैं। उन्हें अब अपनी लापरवाही के लिए न सिर्फ जवाब देना होगा, बल्कि अनुशासनात्मक और कानूनी कार्यवाही का भी सामना करना पड़ेगा। वीरवार को इसका संकेत प्रदेश सरकार ने समाज कल्याण विभाग कश्मीर के निदेशक के वेतन पर अगले आदेश तक रोक लगाकर दे दिया है। ये कार्रवाई उपराज्यपाल मनोज सिन्हा के निर्देश पर हुई है। इसके अलावा एक उपभोक्ता के बिजली बिल में अकारण सरचार्ज शुल्क जोड़े जाने का संज्ञान लेते हुए कश्मीर ऊर्जा विकास निगम के संबंधित अधिकारी के वेतन से इसकी कटौती करने का आदेश भी दिया गया है। जम्मू कश्मीर के पुलिस महानिदेशक दिलबाग सिंह ने वीरवार को दावा किया कि दोनों राजधानी शहरों श्रीनगर व जम्मू समेत प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में हालात बिगड़ने की 99% आतंकी साजिशों को बीते 2 सालों में नाकाम किया गया है। इससे आतंकी पूरी तरह हताश हैं, इसलिए वह कुछ सनसनीखेज वारदात करने की फिराक में है। इस समय कश्मीर में करीब 210 आतंकी सक्रिय हैं। हंदवाड़ा में सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने के बाद पत्रकारों से एक संक्षिप्त बातचीत में उन्होंने कहा कि कृष्णा ढाबा या बागात बरजुला की घटनाओं को आतंकियों की हताशा के रूप में देखा जाना चाहिए। हमारा पड़ोसी मुल्क भी इस समय हताश हो चुका है, उसके मंसूबे पूरी तरह नाकाम हो गए हैं।
के माहौल से उसकी बौखलाहट है, उनको अफरा तफरी पसंद है। वो लोग पिछले 2 साल में तो ऊपर ही ऊपर जा रहा था। अगर इस तरह की पहल को होती है तो अच्छी बात है, जिसमें बॉर्डर के बेगुनाह लोगों ने बहुत नुकसान उठाया है, उनके माल मवेशी का नुकसान हुआ, उनकी अपनी जान का। तो 6 से लेके 211 तक की फिगर है जो हमारे रिकॉर्ड में है, और उसमें से कुछ तो कल कम हो गए और ये कार्रवाई आगे चलती रहेगी। मगर अच्छी बात यह है कि लोकल यूथ जो है वो मिलिटेंसी का रास्ता तर्क कर रहा है। बड़ी कम तादाद है जिनको अभी भी पाकिस्तान और उसके जो एजेंसीज यहाँ पर जो तत्व उनके लिए काम करते हैं उनकी तरफ से उनको बरगलाया जा रहा है। बहुत सारे लोग हम लोग मोटिवेट करके है नहीं जो हिरासत में हों, थोड़ा बहुत जो इश्तिहार अंगेजी की कार्रवाइयों में शामिल लोग रहते हैं, उसके ऊपर तो कार्रवाई होती रहेगी, आइंदा भी होती रहेगी, मगर अदरवाइज़ इस वक्त कोई इस तरह की हिरासत में लोग नहीं हैं। और यस, हालात अच्छे हुए हैं, बहुत अच्छे हुए हैं पहले के मुकाबले में। अगर आप इनको 16-17 के मुकाबले में देखें तो 18-19।
अमेरिका ने पूर्वी सीरिया में आतंकियों के ठिकाने पर एयर स्ट्राइक की है। इसका आदेश अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने दिया है। अपने आदेश में उन्होंने पूर्वी सीरिया में स्थित ईरान समर्थित आतंकियों पर सीमित एयर स्ट्राइक करने को कहा था। ये फैसला हाल ही में इराक में अमेरिकी सेना के जवानों को निशाना बनाए जाने के बाद लिया गया है। हालांकि बाइडन ने हमले की कार्रवाई करने के दिशा निर्देश केवल सीरिया के लिए ही दिए हैं। बाइडन ने अपने आदेश में ईरानी आतंकियों के उन ठिकानों पर एयर स्ट्राइक करने को कहा है, जिसका उपयोग वो संभावित तौर पर करते हैं। इसकी जानकारी पेंटागन के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने दी है। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने वीरवार जम्मू कश्मीर को खेल प्रतिभाओं का पावर हाउस बताया। उन्होंने कहा कि खेलो इंडिया जैसे खेल महोत्सवों के आयोजन के जरिए हम स्थानीय खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खुद को साबित करने का अवसर प्रदान कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी यकीन दिलाया है कि जम्मू कश्मीर के युवाओं को अंतर्राष्ट्रीय स्तर की कोचिंग, खेलों का बुनियादी ढांचा व अन्य सुविधाएं दी जाएंगी। वह 26 फरवरी गुलमर्ग में खेलो इंडिया विंटर गेम्स के उद्घाटन से पूर्व शाम को विभिन्न भागों से आए खिलाड़ियों के स्वागत के लिए रंगारंग व सांस्कृतिक कार्यक्रम व आतिशबाजी कार्यक्रम में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। केंद्रीय खेल एवं युवा मामले केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू भी इस मौके पर मौजूद थे।
किए हैं, उसे आज दिखाने का अवसर आया है। यह खेल, यह उत्सव आपका है। आइए अपने प्रदर्शन और खेल के आचरण से वह जादू दिखाएं जिसका पूरा देश और पूरा विश्व इंतजार कर रहा है। मैं सभी राज्यों और यूटी से आए हुए सभी खिलाड़ियों का भी एक बार स्वागत करना चाहता हूं, उनको अपनी शुभकामनाएं देना चाहता हूं। मेरे नौजवान साथी।
भारतीय सेना ने उत्तरी कमान में डेटा लीक के एक कथित मामले की जांच का आदेश दिया है, जिसमें एक सैनिक को सीमा पार डेटा बेचते हुए पाया गया था। एएनआई के मुताबिक सेना के सूत्रों ने बताया कि पंजाब का एक जवान, जो कि उत्तरी कमान में तैनात था, उसे अधिकारियों द्वारा महत्वपूर्ण जानकारी लीक करते हुए पाया गया। घटना के सामने आने के बाद कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का आदेश दिया गया, जिसमें ये कहा गया कि ये जांच की जाए कि सैनिक को डाटा तक पहुंच कैसे मिली, पाकिस्तानी एजेंसियों के गुर्गों तक किस हद तक डेटा लीक हुआ है, इसके लिए किस हद तक और कैसा समझौता हुआ है।
यात्री वाहनों के किराए में 19% बढ़ोतरी के आदेश की अभी नोटिफिकेशन जारी नहीं हुई है, लेकिन यात्री वाहन चालकों ने बड़ा किराया वसूलना शुरू कर दिया है। वीरवार को भी शहर में चलने वाली कई मिनी बसों व बसों में बड़ा किराया वसूले जाने की शिकायतें सामने आई, जिस कारण कई जगहों में सह चालकों व यात्रियों के बीच बहसबाजी की नौबत आ गई। पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों को देखते हुए ट्रांसपोर्टरों ने 24 फरवरी से अनिश्चितकालीन हड़ताल का आह्वान किया था, लेकिन हड़ताल से पहले ही जम्मू कश्मीर सरकार ने ट्रांसपोर्टरों को आश्वासन दे दिया कि किराए में 19% बढ़ोतरी कर दी जाएगी। आश्वासन के बाद प्रशासन किराए में बढ़ोतरी व स्टॉप तय करने में जुट गया है, जबकि 1 मार्च से किराए में बढ़ोतरी की अधिसूचना जारी की जानी है। पाकिस्तान ने डायरेक्ट जनरल मिलिट्री ऑपरेशन स्तर की बातचीत में भले ही भारत को भरोसा दिलाया है कि वह संघर्ष विराम समझौते का पालन करेगा, परंतु उसका इतिहास इसकी पुष्टि नहीं करता। पाकिस्तान जम्मू कश्मीर से लगती नियंत्रण रेखा और अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर लगातार संघर्ष विराम का उल्लंघन करता रहा है। इस वर्ष बीते 56 दिनों में उसने 551 बार समझौते का उल्लंघन करते हुए गोलाबारी की है। सीमा पार से होने वाली इस गोलाबारी के कारण इस इलाके में रहने वाले लोग हमेशा डर में जीते हैं। जम्मू कश्मीर के पारे में रिकॉर्ड उछाल आया है। फरवरी में ही पसीने छूटने लगे हैं। जम्मू में गर्मी ने पिछले 14 और कश्मीर में 48 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। जम्मू में तपिश के बीच वीरवार को दिन का तापमान सामान्य से 7.7 डिग्री चढ़कर 31.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विज्ञान केंद्र श्रीनगर के अनुसार इससे पहले 21 फरवरी 2006 को जम्मू में दिन का तापमान 30.5 डिग्री और ऑल टाइम 22 फरवरी 1947 को 31.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। श्रीनगर का न्यूनतम तापमान 7.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। ये तापमान सामान्य से 5.9 डिग्री सेल्सियस अधिक था। ये न्यूनतम तापमान पिछले 48 वर्षों में फरवरी के महीने में सबसे ज़्यादा है। इससे पहले वर्ष 2004 में 27 फरवरी को न्यूनतम तापमान 7.3 डिग्री था। बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ने शुक्रवार को 75% के कुल पास प्रतिशत के साथ कश्मीर डिवीजन के 10वीं कक्षा के वार्षिक नियमित परिणाम घोषित किए। छात्राओं ने परीक्षा में लड़कों को पछाड़ दिया है। उत्तीर्ण प्रतिशत में 74.4% लड़के और 76.9 छात्राएं शामिल हैं।
अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and sons, authorised stockist, ACC cement, 45 Transport Nagar, Jammu.
Break के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ।
मीरा साहब कस्बे में 81 वर्षीय बुजुर्ग महिला गुल्ला देवी को बाजार में गिरा होने के बाद देखकर शिवसेना बाला साहब ठाकरे की राज्य सचिव गीता लखोत्रा द्वारा उनके घर का पता लगाया गया। बुजुर्ग महिला काफी समय से सड़क के किनारे पड़ी हुई थी। गीता लखोत्रा ने मीरा साहिब पुलिस थाने में जानकारी देने पर सहयोग करते हुए गांव दरसोपुर की रहने वाली गुल्ला देवी के परिजनों का पता लगाया और अपनी कार में ले जाकर उनको उनके घर तक पहुंचाया। गुल्ला देवी ने जानकारी देते हुए बताया कि परिजनों द्वारा उनकी देखभाल नहीं की जा रही है। वह बैंक में अपने बुढ़ापे की पेंशन लेने का पता करने आई थी और अचानक चक्कर आ जाने से वे गिर गई। शिवसेना बाला साहब ठाकरे की राज्य सचिव गीता लखोत्रा ने कहा कि हर एक को ये चाहिए कि वह अपने घर के बड़े बुजुर्गों का पूरी तरह से ध्यान रखे। इस दौरान शिवसेना बाला साहब ठाकरे के आरएसपुरा इकाई के प्रधान बलवीर सिंह, डिम्पल चंचोत्रा, महिला विंग उप प्रधान मीना कुमारी, सुदेश कुमारी व अन्य गणमान्य लोग उपस्थित थे। पीओजे के रिफ्यूजियों द्वारा आज विरोध प्रदर्शन किया गया। उन्होंने कहा कि सरकार से उन्होंने कई बार मांग की है, लेकिन सरकार आंखें मूंद कर बैठी है। उनकी मांगों में शामिल था कि उन्हें जल्द से जल्द जो उनकी 25 लाख रुपए की राशि है उन्हें मुहैया करवाई जाए और उसके साथ साथ उन्हें पहचान पत्र भी दिया जाए ताकि उनकी आने वाली पुश्तें ये समझ सकें कि उनके बुजुर्ग आखिर कहाँ रहते थे।
हमारे आने वाले बच्चे ये गर्व से कह सकें कि हमारे माँ बाप दादा कौन थे, कहाँ से आए थे, कहाँ के रहने वाले थे और उनके साथ जो है वो कैसे अपना घर बार ज़मीन जायदाद छोड़कर दर बदर कैंपों में या दूसरे ऐसे ही अपने स्थानों पर जो है वो खड़े रहे। अगली बात मैं कहूँगा कि कुछ फाइल्स हमारी कठुआ, सांबा और जम्मू डिस्ट्रिक्ट में पड़ी हुई हैं, जैसे 1965, 71, 47 और नॉन कैंप की, वो गवर्नमेंट क्यों उसके ऊपर ध्यान नहीं दे रही है? कब ये इनका ध्यान आकर्षित होगा? तो मैं इन सभी नुमाइंदों से जो इससे संबंधित है यही कहूँगा कि मेहरबानी करके इसके ऊपर जोर दीजिए और इन लोगों का मसला हल कीजिए।
Jammu and Kashmir coordination committee of trade unions द्वारा आज विरोध प्रदर्शन किया गया। उनका कहना ये था कि सरकार द्वारा लगातार महंगाई को बढ़ावा देते जा रहे हैं, हर एक चीज़ की कीमतों में बढ़ोतरी होती जा रही है, जिससे कि आम लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इसमें पेट्रोल, डीजल, लेबर लॉज में अमेंडमेंट और किसानों के बिलों में अमेंडमेंट को लेकर विरोध प्रदर्शन किया गया। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो ये प्राइवेटाइजेशन की जा रही है उसे भी जल्द से जल्द बंद किया जाए ताकि हर किसी को राहत मिल सके।
सरकार के उन मजदूर दुश्मन, मुलाजिम दुश्मन, किसान दुश्मन पॉलिसियों के खिलाफ हो रहा है जो पिछले कई सालों से ये मौजूदा सरकार अपना रही है। और इन पॉलिसियों के चलते आपको मालूम है कि महंगाई आसमान को छू रही है और प्राइस राइज काफ़ी बढ़ गया है। अभी डीजल और पेट्रोल के दाम बढ़ाने के साथ साथ बस किराया में भी इजाफा हुआ है, हम उसका भी विरोध करते हैं। अभी रिसेंट बजट में आपने देखा होगा कि तमाम central government including public sector, state government sector को वर्चुअली तमाम।
सीमावर्ती क्षेत्र के लोगों को बेहतर सुविधाएं उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से बीएसएफ की 12वीं वाहिनी बटालियन द्वारा सिविक्स एक्शन प्रोग्राम के तहत सीमावर्ती गांव गलवेड़ा चक में फ्री मेडिकल शिविर का आयोजन किया गया। शिविर का उद्घाटन डीआईजी राकेश नेगी ने किया। गांव के सरपंच, पंच और गणमान्य लोग इस मौके पर उपस्थित थे। शिविर में हैंडीकैप्ड भाइयों को साइकिल भी मुहैया करवाया गया। बीएसएफ की 12वीं वाहिनी बटालियन का गांव के लोगों ने इस मौके पर खूब उनकी सराहना की और उनका धन्यवाद किया।
क्या कहेंगे?
हाँ, आज बीएसएफ की ओर से गलवड़े चक में एक विशाल चिकित्सा शिविर का जो आयोजन किया गया है, जिसमें आपने देखा कि न केवल दिव्यांगों को ट्राईसाइकिल, वॉकर और जो हियरिंग एड थी वह प्रदान की गई। इसके साथ ही अच्छी किस्म की यहाँ पर दवाइयाँ और एक आई मेडिकल कैंप यहाँ पर लगाया गया है।
Confederation of All India Traders द्वारा स्वर्ण थिएटर के बाहर आज जोरदार प्रदर्शन किया गया। उन्होंने कहा कि सरकार बहुत सारे टैक्स लगा रही है जो हर किसी के लिए जी का जंजाल बनकर रह गए हैं। खासतौर पर जीएसटी से व्यापारी वर्ग को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि सरकार इन टैक्स को वापस ले ताकि ये लोग राहत की सांस ले सकें।
कि हम रिटर्न फाइल नहीं कर सकते, तो ऐसे में आप खुद ये समझिए कि हम किस ओर बढ़ रहे हैं। हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात कर रहे हैं, तो ऐसे में ये जो आज का सांकेतिक प्रदर्शन है, ये एक ऐसी चिंगारी है। आप पूरे देश भर में आप देखिए, जहां माहौल साजगार था, हर तरफ से हमें रिपोर्टें आ रही हैं कि बंद बहुत सक्सेसफुल हो रहा है, चक्का जाम किया है व्यापारियों ने। और कल तो इवन जो किसान आंदोलन कर रहे हैं, उनके मंच ने भी हमारे Confederation of All India Traders को सपोर्ट किया है। तो ये एक ऐसी चिंगारी है कि हम चाहते हैं कि ये ज़्यादा ना बढ़ के जो जीएसटी काउंसिल में बैठे अधिकारी हैं, वो इसका जल्द से जल्द संज्ञान लें और हमारे जो प्रावधान जो लाए गए हैं, हम चाहते हैं कि जीएसटी कंप्लायंट होना, लेकिन उनको
PP NEWS LINE के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप जुड़े रहिए PP NEWS LINE के साथ। नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।